हेलो एवरीवान वेल्कम टू रीटेक्स कीता सोय और आज हम आपको बताने में लच्छा पराठा की रेसिपी जो की खाने में तो बहुत टेस्टी होती है और उसे भी एजी आपको बनाने में लगेगी तो यह बहुत जल्दी बन जाएगा कम इंग्रीडियंट्स के साथ बने लच्छा पराठा के लिए हमें सबसे पहले चाहिए दही और यह घर का बना हुआ दही मैंने यूज कर रही हूं आप चाओ तो आर्टिफीशल जो दुकान वाला दही होता वह भी यूज कर सकते हैं उसके बाद मैं लिए यहां पर चाट मसाला मैंने अपने स्वाद के नु उसके बाद मेरे पास है दो बड़ी चमच तेल जीता मैंने दही लिया उतना ही तेल भी लिया है फिर मेरे पास है शुगर और कस्तूरी मेथी उसके बाद मेरे पास है बेकिंग पाउडर और नमक मेरे पास है स्वाद अनुसार ही उसके बाद फिर मेरे पास है आटा 250 ग्रा तेल दही बड़ी चमची दही और उसके बाद फिर में डाल रही हूं अपनी स्वाद नुसार नमक और पिर में डाल रहे हैं थोड़ा सा बेकिंग पाउडर और फिर में डाला है चीनी आजा चमची करीब अपर ने उसके बाद हम सबको अच्छे तरहीए से मिक्स कर देते हैं जार पानी कर सकते हैं और दही या तरही चमची,ल्यूसली चमची भीना पानी का ही किया है यहां तो गो बहुत अचे तरीकेस से रैडिय हो चुका है आज dialogues अ़ इसे हम 10- 15 minutes के लिए हम उसे मिल्ट होने के लिए छोड़ देंडों 15 minutes बाद जो डो है वह बहुत ऒभत अच्छा जैसे मेल्ट हो चुका है अब हम इसे एक बार और अच्छे तरीके से गून देते हैं ताकि इसका और फ्लपिनेस बढ़ जाए उसके बाद हम गैस फ्लेम को अन करेंगे और उसके पर पैंच चढ़ा देंगे ताकि गरम हो जाए तब तक हम अपना डो को रेडी कर लेते हैं उसको बेल लेते हैं मच्छ लोग निक्ता बट ऐसे उसके अपना आप लगास गया नि О्च अर झाल में आप करमेस कि तगा साइड हлюсा कि पाल कि अच दों भाल लेंगे लिया तो इसको एंप्तना पंगे वे2ा पेलना है कि अथिससे ब्लमाळ को एट हैं उससे को अभी पंग हमें यह पर इसके जगह सरसो का तेल भी यूज़ कर सकते हैं और अब हम जब इसमें तेल डालेगे तो इसको अच्छी तरीकी से हम उपर से मिला लेंगे तब सारा साइड से तभी नाले नमक स्कताइण कॉलांजे रूंजरा डालें अब यसको ऊपर रोल करेंगे बहुत अच्य तरह के से रोल खूड़ें हैं आप इसको पतला ही रोल किजेगे जैसे पैली destak कि शिपता करेंगे हात। से अब्सक्षाक के पाइर्प है सरस्वक से उपने हां। के लिए सब्सक्राइब कर दे सकते हैं आण सब्सक्राइब उपनी चाहिक पतला बेल ला है को बेलना है ऑफ हम इसको बेला प्तला बेला है अब इसको टवा पैन रेड़ी की आवा थाखते है गरम हुचा, इसलिए मैं आप इसको डाल दिया है फंप पैन में डाल दिया है इसरी छीज़ाने के लिए इस पीछ आपके नहीं हलका सीछ चुका है इसलिए मैंने वापस से रिफाइन उई लगा दिए आप चाहओ तो सलसो तेल भी लगा सकता है सखते हैं अब अच्छह सब को मिला दैते हैं तेल को और यह मिला इसे किल टेल कोण अर तर भीption टील को अब हम सज्ञाएं मेंसे तर पर लख्या से जाएंगे बिल्कुल ये रेडी हो जाएं ऐसे टाइप तब इसको एक कटोरी पे लीज़ेगा उसकी उपर रखेगा इसको बहुत अच्छे बिल्कुल इसे दर किसा आपको रखना कटोरी पे और इसकी बाद इसको एंजोई कीजिए लख्या पराटा बिल्कु ये अच्छछब वैसा इसको एनका लट्चअ पराठा का अगको पराथवो को इसको त्राय कर सकते हैं जब करनेर कॉर्म के साथ भी कर सकते हैं तो भी ये रिदी है तो उसको वीडियो प्रमा पारो हर कि दू दिया सकते हैं तह Reynolds की परनीर के बौनेर के साथ तके बहुत हो झाल झाल